हे गाइस, मैं हूं Mansi Sharma. Welcome back to my channel Dazzle Your Beauty with Mansi. I hope you all are doing great. मेरा ये वीडियो मेरे प्रीवियस वीडियो से कुछ अलग होने जा रहा है, क्योंकि इस वीडियो में मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक home remedy आपके बालों के लिए। जी हाँ, विंटर्स आने वाले हैं और विंटर्स के साथ ही आती है बालों में dandruff की समस्या। Dandruff से ना सिर्फ आपके बाल रूखे और बेजान लगते हैं, बल्कि यह सामने वाले के सामने आपके इंप्रेशन को भी डाउन करते हैं। तो इस home remedy से आप अपने dandruff की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। ये home remedy बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव और बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, तो इसे आप ज़रूर अप्लाई करें घर में। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि इस home remedy को कैसे तैयार करते हैं।
इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको चाहिए एक कटोरी दही, aloe vera gel, नारियल का तेल और नींबू। एक कटोरी दही में दो चम्मच नारियल का तेल, दो चम्मच aloe vera gel और आधा कटा हुआ नींबू का रस मिलाना है। अब इस मिक्सचर को कंटिन्यूस हिलाना है। अब यह मिक्सचर आपके बालों में अप्लाई करने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि मैं इस मिक्सचर को किस तरीके से लगाती हूँ और आप इसे किस तरीके से लगा सकते हैं। आप चाहें तो ब्रश का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप ब्रश से बालों में यह मिक्सचर लगाने में कंफर्टेबल हैं तो आप इस ब्रश का इस्तेमाल कर सकते हैं। ज़्यादातर महिलाएं मिश्रण को अपने हाथों से बालों में लगाने के लिए कंफर्टेबल होती हैं, इसीलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप अपने हाथों से अपने बालों में यह मिश्रण लगाएं। अपनी स्कैल्प के साथ अपनी लेंथ्स पर भी लगाएं। बालों का पार्टीशन कर करके अच्छी तरीके से लगाएं। इस मिश्रण को आप वीक में दो बार लगा सकते हैं और मिनिमम वन आवर के लिए और मैक्सिमम टू आवर्स के लिए इसे बालों में लगा छोड़ सकते हैं। मिश्रण को बालों में अच्छी तरह से लगाने के बाद अपने बालों को बांधें। बालों को बांधने के बाद एक कॉटन का कपड़ा लें और उससे अपने सिर को कवर करें। ऐसा इसलिए ताकि जो दही से इस मिक्सचर से पानी टपकता है उससे आपको अनईजीनेस फील हो सकती है, वो अनईजीनेस आपको फील ना हो, ऐसा इसीलिए।
तो ये थी आज की home remedy. I hope आपको समझ में आई होगी इसे किस तरीके से बनाया जाता है, इसमें क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स डाले जाते हैं और इसे किस समय पर कितनी देर तक के लिए लगाया जाता है। तो चलिए अब मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए stay safe, stay happy and thanks for watching.